नेक्स्ट मशीन है व्याशांत्री गिरनी पर आधारित प्रश्चन पहला कोश्चन है वेश्टन के एक व्याशांत्री गिरनी ब्लॉक में यदि बड़ी पुली की तरिज्जा 15 cm और छोटी की तरिज्जा 14 cm हो तो 400 N का प्रयास लगाने पर 600 N का प्रयास उठा लेता है तो अच्छता याद करना बच्चो में कुछ सिंपल सी बात है क्या क्या दिया है पहले हम लोग वो लिख लेते हैं हल क्योंकि नुमेरिकल बहुत सरूर होता है यदि फार्मला याद है तो सब कुछ याद हो जाएगा बड़ी पुली का ब्यास मान लेते है आर इच कल तू 15 cm हो डबलू दिया है छे डबलू वराबर दिया है भार छे हजार न्यूटन लिया उसके विशांतरी में हमारा मसीन की जो हमारा वेशांतरी घिरनी का होता है उस मसीन मशीन में जो हमारा वेगा नुपात होता है मशीन का वेगा नुपात वेगा नुपात होता है वो क्या होता ह है टू आर बटे आर माइनस श्मॉल आ यह फॉर्मूला होता है अधार इसमें हम रख देते हैं तो हो जाएगा टू आर मतलब दो गुड़े पंद्रह बटे पंद्रह माइनस 14 सॉल्फ करेंगे तो आएगा 30 उके उसके बाद यांत्रिक लाब यांत्रिक लाब बराबर होता है दक्षता गुड़े वेगा नुपात होता है क्या होता है इसे हम लोग सॉल्फ करें तो हो जाएगा डवलू बटे पी बराबर इटा इंटू किता हो जाएगा वेगा नुपात क्या हो जाएगा वेगा नुपात और मुझे क्या निकालना है इटा निकालना है तो डवलू बटे पी गुड़े वी यार इसका मतलब यह हो जाएगा डवलू की वैलू हो जाएगी किता माने अच्छे हजार उसके बाद उसके बाद चार सो गुड़े एक बटा तीस शॉल्व कर लेंगे तो आ जाएगा पचाश प्रतिशत आ जाएगा आप शॉल्व करके देख सकते हैं ठिक इसको कोई दोरा नहीं है यही हमारा क्या है आंसर है नेक्स कोर्शन क्योड़ देखते हैं नेक्स कोर्शन दिया हुआ है एक वेश्टन घिरनी मशीन की दक्षा इसवार दक्षता दे रखी और बड़ी पुल्ली और च्छोटी पुल्ली की तरीजा क्रमशा अनपात दे रखा इसवार बड़ी और च्छोटी चार अनपाते तीन है तो ग्याद कीजे कि आर्ट शोट के प्रियास बल पर कितना बोज उठाया करता है डवलू निकालना है यस आई ये देखते हैं बिलकुल सिंपल सी बात है बहुत टफ नहीं है फिराल हम हल में चलते हैं हम लोग इटा बराबर दिया है 60 प्रतिशत उसके बाद जो प्रयास दे रखा है वो दे रखा है आडशौव निउटन और कैपिटल आर्बटे С्मॉल आर की वैलू दे रखा है 4 बटे 3 अर। हत्ड कैपिटल आर बराबर हो जाएगा चार बटे तीन स्मॉल आर उसके डवलू कमान कोश्चन ही निकाल दीजिए फामला होता वी आर बराबर होता है टू आर बटे टू आर बटे आर माइनस अर होता है तो आर यहां रख लीजिए दो गुरे चार बटे तीन बटे आर यहां हो जाएगा 4 बटे 3, R-R, तो solve कर लें, R कमन जाएगा 8 बटे 3, बटा हो जाएगा, 4 माइनस 3 बटा 3, यह 3 से 3 कर जाएगा, तो 8 आजाएगा, तो VR की value क्या हो जाएगी, 8 आजाएगी, बट हमें निकालना है, बोज, बोज निकालना है, इता बराबर हो जाता है, म, ये बटे, वी र तो Lewis एटा बराबर हो जाएगा W बटे पी इंटू वी आर यहाँ से हम W बराबर लिख सकते हैं एटा इंटू पी इंटू वी उटी। ठिक, उसके बाद देख़े बच्चो उसके बाद W की बराबर हम वैलू रख देएं वेलू हो जाएगा इसी एकटा ऑगोकिता नोत पहल तो पालगर के जाएगा ऑफ मालू हो जायेगा उसका solve कर लें हम लोग फोड़ी सी गलती हो गई थी तो यह पूरा जब multiply करेंगे 3840 यही आएगा आपका Newton डब्लू बराबर यह हमारा क्या हो जाएगा answer हो जाएगा बच्चो clear यह हमारा क्या हो जाएगा answer